आज हम बनाने जा रहे हैं Soyaben cutlets. यदि मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे आने वाली ऐसी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। Soyaben cutlet बनाने के लिए मैंने Soyaben chunks को गर्म पानी में पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया था, जिससे कि वो अच्छी तरह से फूल गया है। और इसे मैंने ठंडा हो जाने पे हाथ से स्क्वीज करके पानी को निकाल दिया है। तो हाथ से प्रेस करके पानी को निकाल दें और अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे ग्राइंड कर लिया है। तो बस इस तरह से हमें इसे ग्राइंड कर लेना है। और मैंने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के आलू को बॉयल करके लिया है, उसको मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसमें हम जो सोया चंक्स को ग्राइंड किया है वहाँ पे हम डाल लेंगे। अब इसमें हम थोड़ी सी ड्राई रोस्ट की हुई मूंगफली डालेंगे। तो उसको भी मैंने हल्का दरदरा ही ग्राइंड किया है, उसको हम डाल लेंगे और एकदम बारीक कटा अदरक डालेंगे और एकदम बारीक कटा प्याज डालेंगे हम। तो देखिए मैंने प्याज को एकदम फाइन कट किया है, तो इसे भी अब हम डाल लेंगे इसी में। अब इसमें हम डाल लेंगे बारीक कटी हरी मिर्च, हाफ टेबल स्पून चाट मसाला, स्वाद के अनुसार नमक। अब इसमें हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा इसमें हम अमचूर पाउडर डालेंगे और ये अब इसमें हम डालेंगे चना सत्तू। बस इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इसमें हरा धनिया भी बारीक कटा डाल सकते हैं। तो बस सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम एक टेबल स्पून ऐसे मिक्सचर को लेंगे और इसे हाथ में ऐसे शेप दे लेंगे। आप चाहें तो इसे गोला भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे इसे थोड़ा सा लंबाई में ही बना रही हूँ। आप चाहें तो इसे गोले आकार में भी बना सकते हैं, टिक्की जैसा। तो बस सभी इसी तरह से हम सभी कटलेट्स को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो बस इसे एक प्लेट में रख लेते हैं और इसी तरह से हम सभी कटलेट्स को बनाकर तैयार कर लेंगे।
तो मैंने यहाँ पे देखिए सारे कटलेट्स को बनाकर तैयार कर लिए हैं। आप चाहें तो इसे ऐसे भी फ्राई कर सकते हैं, ऐसे भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। लेकिन यदि आप इसे थोड़ा सा क्रिस्पी बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हम यहाँ पे कॉर्नफ्लोर का घोल तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लिया है, उसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर इसका घोल बना लेंगे। तो इसका हमें एकदम पतला बैटर बना लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे बना लिया है और ये मैंने नॉर्मली पोहा यानी कि चूड़ा लिया है, उसको मैंने ग्राइंड कर लिया है। आप चाहे तो यहाँ पे ब्रेड क्रम्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस अब एक कटलेट्स को लें और उसे कॉर्नफ्लोर वाले घोल में डिप करें और इसे पोहा उस पर ऐसे स्प्रेड कर दें, यानी कि अच्छे से उसको कोट कर लें। तो बस इसी तरह से हम सभी कटलेट्स को तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे सारे कटलेट्स को बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसे हम फ्राई करेंगे। मैंने इसे फ्राई करने के लिए कढ़ाई में ऑयल को डालकर रखा है गर्म होने के लिए। ऑयल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, तब इसमें हम कटलेट्स को डालकर फ्राई करेंगे। तो ऑयल हमारा गर्म हो गया है तो इसमें हम कटलेट्स को डाल लेते हैं। तो बस कटलेट्स को डालकर छोड़ दें और इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। तो इसे तुरंत नहीं पलटना है हमें। जब एक साइड से हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसे इसके दूसरे साइड में टर्न कर लेंगे। देखिए जैसे मैं यहाँ पे इसे टर्न कर ले रही हूँ। तो ये देखिए अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब इन्हें हम निकाल लेते हैं। तो बस इसी तरह से हम सारे कटलेट्स को डालकर फ्राई कर लेंगे। जब एक साइड से हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम उसके दूसरे साइड में उसे टर्न करेंगे और अच्छे से इसे हम फ्राई कर लेंगे।
तो बस ये भी फ्राई हो चुके हैं, इन्हें भी हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे सारे कटलेट्स को फ्राई करके निकाल लिया है और मैंने इसे यहाँ पे टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। आप इसे चाहे तो हरी चटनी के साथ सर्व करें, उसके साथ भी बहुत बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। आप भी सोया कटलेट्स को बनाइए और एंजॉय कीजिए, आपको भी ये बहुत ही पसंद आएंगे।